6.13 पढ़ देते हैं, जो लिखा है उसे नोट का लिजे, सलूसन मत देखिएगा, देखो ध्यान से, लेकिन इट इस डिजायर तो मेजर दा मैगनेट, मैगनिटूड ओफ फिल्ड बिट्विन दफ पॉल्स आफ पाउरफुल लौड़ स्पीकर मैगनेट, आप जानते हैं, लौड़ स्पीकर मैगनेट होता है, तो उसके बीच का मैगनेटिक फिल्ड की स्टेंथ हमको जाननी है, स्मालव्स फ्लाइट सरच कोईल एक सरच कोईल ले लिया, सरच कोईल का मताब वों कोईल जो मैगनेटिक फिल्ड की वैलू सरच करने में, हमारी मदद करेगी, आफ एरिया इप। 2 cm2 उसके एरिया केतनी है 2 cm2 and 25 closely wound turns उसे 25 turns है its position it sorry is positioned normal to the field direction यानि यह field के normal direction में है तो theta केतना होगा आप महचान जान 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 गए होंगे and then quickly snatched out the field region और quickly बाहर निकाली गई है evidently it can give it is quick 90 degree turn to the bring the plane parallel to the field direction the total charge flown in the coil is measured by the ballistic galometer मतलब चार्ज को मेजर करने के लिए यूज किया गया है हमने ballistic galometer से मतलब नहीं है जो चार्ज को मेजर करता है वो था 7.5 mili kulam charge दिया हुआ है the combined resistance of coil and the galometer is 0.50 ohm estimate the field strength of magnet magnet की field strength निकाल निकालनी है question English में था English तो आप लोगों को आती है ने इंगली भी नवालों के इंगली तो अच्छी होती है ठीक है तो उसको पढ़िए समझाईए फिर हम बात करें देखे एक speaker में ऐसे दो magnet लगे होते है न वो लोग जानते हैं को हूफर होता है ऐसे दो magnet ऐसे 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 लगे होते हैं ऐसे magnet ये ऐसे speaker के magnet होते है बहुत अच्छा diagram नहीं बना पाएंगे ये speaker के magnet है ये मालिया north pole है ये मालिया south pole है ठीक है तो इसके बीच में एक magnetic field है उसी की field की strength हम जानना चाहते है ठीक है तो उसके लिए हमने क्या किया है कि इसके बीच में एक coil रग दी है एक coil ऐसे रग दी है ऐसे zero degree क्योंकि angle किसके किसके बीच होता है magnetic field and area vector की बीच होता है अब देखो initially ये coil रखी भी है ठीक है तो initial flux कितना उसे पास हो रहा है B into A cost zero B बोले तो पता नहीं A बोले तो बाद में बाद करेंगे B into A लिख दिया initial flux है और फिर कहते हैं हम क्या करते हैं इस coil को एकदम से बाहर निकाल लेते है कोईल को अंदर रखा और फिर बाहर निकाल लिया उटागर की बाहर निकाल लिया तो flux कितना हो गया 5-2 कितना हो गया 0 हो गया चेंज हो गया ना flux में flux का चेंज हो गया तो उस flux के चेंज होने से एक EMF induced हुआ तो कितना हुआ induced EMF induced EMF क्या होता E ब्राबर- delta 5B upon delta T minus phi2 minus phi1 upon delta t अब induced EMF की value कैसे निकाले ए ब्रावर क्या होता आई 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 हो जाएगा ना i into r तो i की value तो मालूप नहीं है तो q upon t हो जाएगा अच्छा जितने time में आपने इसको बाहर निकाला है उतने time तो current flow होगी i को क्या लिखें q upon t बोले क्या लिखेंगा delta t into r is equal to minus phi2 कितना है 0 और phi1 कितना है b into a upon delta t delta t delta t cancel हो गया तो यहां क्या आया q into r is equal to ba तो b की value क्या हो जाएगी q into r upon a यहां तर पहुँचिए logic सुन गया logic क्या है अब वो चार्ज किसे major करते हैं बात की बात है वो बैलस्टी गिलोमीटर करें या anti-bैलस्टी मेसाइल डाल दें हमसे कहा मतलब है चार्ज से मतलब है हमारा अच्छा इसमें number of turn से कोई मतलब नहीं है क्यों total charge से हमारा काम था total charge कितना था अगर हो कहते each turn में इतनी current है तो number of turn से multiply करते total charge दिया था इसलिए उसी से काम चल जाएगा वैलो रखो यहाँ पर चाहाँ यह number of turn का यहाँ इस्तिमाल करेंगे ना आप n n n यहाँ into n रखो वैलो उठा करके b के वैलो क्या जाएगी q बोले तो q बोले तो 7.5 into 10th power minus 3 into r बोले तो 0.50 upon a बोले तो 2 into 10th power minus 4 into n बोले तो 25 हमको लिए तो numerical value कोई change तो आएगा नहीं के वहला आपका 25 दुना 50 नीचे भी है 50 उपर भी है देखो 25 दुना 50 हो गया इसको काड़ दे 0 अच्छा इसको नीचे 100 कर दे यह टू टाइम वन टाइम हो जाएगा 100 इस लेकर नहीं आपनों calculation ब्लाइ स्टॉंग है ना तो 7.5 into 10th power minus 3 है नीचे कितना 10th power है minus 2 तो plus 2 हो जाएगा तो 0.75 आ जाएगा वेबर पर मीटर स्क्वाइर या इसका दूसरा जूने टेसला होता है 2.75 आ रहा है हाँ वाह तो यह आपका 6.13 है जाएगा